हेलो फ्रेंड्स, आइए देखें आज के The Hindu अखबार की मुख्य सुर्खियां। शुरू करेंगे फ्रंट पेज से। अयोध्या मीडिएशन रूलिंग टुडे। शुक्रवार को भारत के चीफ जस्टिस रंजन गोगोई के नेतृत्व में एक पांच जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच इस आदेश का उच्चारण करेगी कि अयोध्या विवाद को मध्यस्थता के लिए भेजा जाना चाहिए या नहीं भेजा जाना चाहिए। इस बेंच ने समझौते की तरफ इशारा किया था और कहा था कि अगर ये मामला समझौते से सुलझ सकता है तो क्यों ना इसे समझौते से ही सुलझा लिया जाए। जस्टिस एस ए बोबड़े ने बुधवार को यह ऑब्जर्व किया कि कोर्ट राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद केस की वर्तमान स्थिति से चिंतित है, ना कि मुगलों के आक्रमण और उनकी विजय अभियान पर। प्राइमरीली बात सिर्फ उस 1500 स्क्वायर फीट विवादित जमीन की नहीं है, लेकिन बात दोनों समुदायों की, हिंदुओं और मुस्लिमों के धार्मिक भावनाओं की है, उनकी रिलीजियस सेंटिमेंट्स की है। Next is Assam tea garden labour are champions. ऐसा पहली बार हो रहा है कि चाय की इंडस्ट्री में कर्मचारियों के स्किल और आउटपुट को रिकॉग्नाइज किया गया। उदाहरण के तौर पे लेते हैं एक कर्मचारी जिसका नाम है ताबी भेंगरा। ताबी भेंगरा के पूर्वजों को 170 साल पहले ब्रिटिश टी प्लांटर्स असम में लेकर आए थे अपने चाय की इंडस्ट्रीज में काम करवाने के लिए, उनके प्लांटेशंस पे काम करवाने के लिए। उसे तो ये भी नहीं पता है कि उसके पूर्वज सेंट्रल इंडिया, मध्य भारत के किस भाग से आए थे, लेकिन छह पीढ़ियों से पास ऑन की गई इस कुशलता का, इस कौशल का, इस स्किल का वो बड़ी शुक्रगुजार है। इसकी वजह से वो अपने परिवार की सबसे पहली टी प्लकिंग चैंपियन बनी है। ताबी भेंगरा अकेली नहीं है जिसे टी प्लकिंग चैंपियन बनाया गया है। असम की एक बड़ी चाय की कंपनी के 17 एस्टेट्स में से 7 और प्लकर्स को भी प्लकिंग चैंपियन घोषित किया गया है। उन्हें अपनी इस यूनिक कौशल के लिए रिकग्निशन मिली है, पहचान मिली है कि वो रोजाना हाई क्वालिटी की चाय पत्ती तकरीबन 21 किलोग्राम की क्वांटिटी में हर रोज तोड़ लेते हैं। फिर से ताबी भेंगरा का उदाहरण लेते हैं। ताबी भेंगरा की अटेंडेंस रहती है 97% और वो हर दो महीने दो हजार चार सौ उनासी किलोग्राम चाय की पत्तियां तोड़ती है, जिसमें 62% क्वालिटी होती है। Next is teachers entitled to gratuity rules Supreme Court. गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही जजमेंट को चेंज करते हुए, ऑल्टर करते हुए कहा कि पेमेंट ऑफ ग्रेचुइटी एक्ट के तहत टीचर्स ग्रेचुइटी क्लेम करने के अधिकारी है। इस दुर्लभ तरीके से कोर्ट ने अपने ही जजमेंट सुओ मोटो को फिर से ले लिया है और उसे फ्रेश हियरिंग के लिए लिस्ट किया है। और साथ ही साथ कोर्ट ने अपने 7 जनवरी के उस निर्णय को फ्रीज कर दिया है जिसके तहत उसने गलती से ये कह दिया था कि teacher payment of gratuity act के तहत एक कर्मचारी नहीं है।
Next is cane growers get a sweet deal. Sugar mills की एथेनॉल उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए और गन्ना उगाने वाले किसानों के बढ़ते बकाया में उनको वापस पे ऑफ करने के लिए, उसको वापस रिटर्न करने में उनकी मदद करने के लिए केंद्र सरकार ने 3,355 करोड़ रुपए का इंसेंटिव अप्रूव किया है। ये निर्णय गुरुवार को cabinet committee on economic affairs द्वारा लिया गया, जो कि संभवतः इसकी आखिरी मीटिंग थी लोकसभा इलेक्शन से पहले। Cabinet committee on economic affairs ने 2,790 करोड़ रुपए मिल्स को बैंक लोन इंटरेस्ट सबवेंशन के लिए दिए और अगले 565 करोड़ रुपए मोलासिस आधारित स्टैंड अलोन डिस्टिलरीज को लोन इंटरेस्ट सबवेंशन के लिए दिए। Next is Soumya Swaminathan is WHO chief scientist. WHO World Health Organization में चल रहे रिफॉर्म्स के तहत सौम्य स्वामीनाथन, जो कि पहले डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल की पोस्ट पे थी, अब उन्हें चीफ साइंटिस्ट की पोस्ट पे प्रमोट कर दिया गया है। इससे पहले वो उन तीन डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल में से एक थी जो कि डायरेक्टर जनरल के काम में उनकी मदद करते थे। इसी के साथ वो पहली भारतीय है जिन्होंने WHO की वो प्रेस्टिजियस पोस्ट को होल्ड किया था। Next is India Russia sign deal on nuclear submarine. गुरुवार को भारत ने रशिया के साथ तीन बिलियन डॉलर की एक डील साइन की है, जिसके अंतर्गत भारतीय नौसेना को 10 सालों के लिए न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन पट्टे पर दी जाएगी, लीज पर दी जाएगी। इस पैक्ट के तहत रशिया भारत को अकुला क्लास सबमरीन देगा, जो कि भारत में जाना जाएगा चक्र थ्री के नाम से, और ये उसे भारतीय नौसेना को 2025 तक प्रदान करने हैं। रशिया की ये तीसरी सबमरीन होगी जो कि हमारी भारतीय नौसेना को लीज पर दी जा रही है। Next is army to undergo major reforms. एक बड़ा कदम लेते हुए रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने रिफॉर्म्स का पहला जत्था अप्रूव कर दिया है, जिसके तहत आर्मी में दो सौ उनतीस ऑफिसर्स का रीलोकेशन आर्मी हेडक्वार्टर से किया जाना है। Deputy chief for military operations and strategic planning की एक नई पोस्ट बनाई जानी है और विजिलेंस और ह्यूमन राइट्स इश्यूज के लिए नई विंग्स बनाई जानी है। सूत्रों के अनुसार deputy chief of the army staff and strategy वाली पोस्ट इसलिए बनाई जानी है ताकि military operations, intelligence, strategic planning और ऑपरेशनल लॉजिस्टिक्स का काम देखा जा सके। इन रिफॉर्म्स में दूसरी चीजों का भी समावेश होगा, जैसे कि आर्मी ऑफिसर के केडर का रिस्ट्रक्चर, प्रमुख कमांड्स की आयु में गिरावट, बढ़ते हुए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को रोकना और फोर्स की राइट साइजिंग करना। Next is names for Lokpal shortlisted, Supreme Court told. गुरुवार को अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने सुप्रीम कोर्ट को ये इन्फॉर्म किया कि भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल के नाम शॉर्टलिस्ट किए जा चुके हैं और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सिलेक्शन कमेटी को फॉरवर्ड किए जा चुके हैं। इस पर भारत के चीफ जस्टिस रंजन गोगोई के नेतृत्व में एक बेंच ने मिस्टर वेणुगोपाल से ये कहा कि वे 10 दिन में पता लगाए किस तिथि को सिलेक्शन कमेटी मिलेगी और पहले लोकपाल चेयरपर्सन और उसके सदस्यों की नियुक्ति फाइनलाइज करेगी। Next is India excluded again from student visa relaxation list. UK ने भारत को फिर से एक बार उन देशों की एक्सपैंडेड लिस्ट में समावित नहीं किया है जहां से छात्र छात्राएं जो वीजा के लिए अप्लाई करते हैं उन्हें कम कड़े डॉक्यूमेंटेशन प्रलेखन की रिक्वायरमेंट्स हो। जिन नए देशों को इस स्ट्रीमलाइन डॉक्यूमेंट्री रिक्वायरमेंट में समावित किया गया है वो है पेरू, कजाकिस्तान, मॉरिशस और ओमान। ये बदलाव ब्रिटेन के इमिग्रेशन सिस्टम में एक बड़ा अपडेट करने के तहत किया गया था। इसी के साथ हमारा आज के The Hindu की मुख्य सुर्खियों का विश्लेषण यहीं समाप्त होता है। The Hindu के करंट अफेयर्स के डेली videos हिंदी में देखने के लिए हमारे YouTube channel A A Shah young IAS को सब्सक्राइब करें। बेल का बटन दबाना ना भूलें।